द्राइ आईज एक ऐसी समस्या है जो हमारी जीवन सैली में आमतौर पर कई कारणों से देखा जाता है द्राइ आईज में आखों का पानी सूखने लगता है जिससे आखों की नमी कम होने लगती है इस वीडियो में हम बात करेंगे ड्राइ आईज के लक्षन, ड्राइ आईज के कारण, ड्राइ आईज के लिग गिरे कुछ प्रभावी घरेलो उप्चार और ड्राइ आईज से चुटकारा पाने के लिए कुछ टिप्स लेकिन आगे बढ़ने से पहले यदि आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो ऐसे ही health related videos के लिए जरूर सब्सक्राइब कर ले अब जानते हैं dry eyes के लक्षन आखों में जलन होना, खुजली होना, लालिमा, dryness और भारीपन एक समाने लक्षन जो आम तोर पर dry eyes वाले व्यक्ति में देखने को मिलता है वो यह है कि व्यक्ति लगतार आखों को रगड़ता रहता है और बार बार पल के जपकाता है dry eyes के कारण है लंबे समय तक computer पे काम करना या mobile का इस्तिमाल करना परियावरिन में प्रदूशन, एर कंडिशनर में अधिक समय तक बैठे रहना क्योंकि एर कंडिशनर कमरे से नमी को कम कर देते हैं कुछ दवाओं का उपियोग, बुढ़ापा, आखों में सूखा पन और खुजली ड्राइ आइस के लिए कुछ प्रभाविक घरे लूप चार कुछ इस प्रकार है पहला, ओमेगा थ्री फैटी एसिट से भरपूर खादे पदाट खाएं ओमेगा थ्री फैटी एसिट से भरपूर कादे पदाट चैसे अलसी, छिया बीज, पाम ओईल, चुना या सैलमन फिश, अक्रोड और अंडे खाएं यह आँखों की सूजन को कम करता है और आँखों में आविस्टिक मॉस्चराजेशन पैदा कर ड्राई आईज में रहा देता है दूसरा, अलोवेरा जल त्वचा समंधी बिमारियों में अलोवेरा के फाइदे हम सभी जानते हैं लेकिन आपको बता दें कि आँखों की देख बाल के लिए भी या उतना ही प्रभावी है यह अलोवेरा के एंटी इंफ्लमेट्री और मॉस्चराइजिंग गुनों के कारण है इस सुपाई को करने के लिए एक मग नॉर्मल पानी में कुछ चमच अलोवेरा जल के मिलाएं और फिर इससे आँखों को धुए अलोवेरा जल के लिए मेरा सुझावै कि आप बजार में उपलवद अलोवेरा जल के बजाए प्राकेटिक अलोवेरा के पौदे के पत्तों का उपियोग करें आप अलोवेरा के पौदे के पत्तों को बीच से काट कर उसमें इसे जल निकाल सकते हैं तीसरा गुलाब जल गुलाब जल को हाइडरेटिंग और धंड़क प्रदान करने के लिए जाना जाता है। ड्राइ आईज में गुलाब जल का उप्योग करने के दो तरीके हैं। पहला तरीका दिन में 3-4 बार दोनों आखों में 1-2 बून गुलाब जल डाले। दूसरा तरी करने से आपको सुख referrals से मिलेगी चौथ्धा टी बैक्स इस उपाय को करने के लिए कुछ मिनट के लिए गर 먹 पानी में डुबोएं और फिर इसे बाहर निकाले और कुछ मिनटो ठंडा होने के लिए इसे छोड़ दे अब टी बैक्स को अपनी आखों के ऊपर पांच मिनट के लिए रखे इस उपाय को दिन में कम से कम दो से तीन बार जरूर करें पांचमा आलू सूखी आखों के लिए एक और सरल और प्रभावी उपाय है आलू आलू के दो पतले स्लाइसे काटें और इसे 10 से 15 मिनट के लिए अपनी आखों पर रखें इस उपाय को दिन में 2 से 3 बार करें आईए अब जानते हैं ड्राई आइज से चुटकारा पाने के लिए कुछ टिप्स जब आप लगतार कंप्यूटर या मुबाइल पर काम करें या टीवी देख रहे हों तो अपनी आखों को बीच बीच में जरूर जपकाएं आपकी आखों में नमी बनाए रखने की मदद करेगा हर आधे या एक घंटे के बाद आप अपनी हथेलियों को रगड़े और फिर अपनी हथेली को कुछ सेकेंड के लिए अपनी बन आखों पर रखें या उपाए आपकी आखों को अराम देगा और आपको सुखी आखों से चुटकारा पाने में मदद करेगा धुम्रपान से बचें धुम्रपान ना केवल स्वास्त के लिया निकारक है बल्कि या सुखी आखों के लक्षनों को भी बढ़ाता है इस प्रकार धुम्रपान से बचना चाहिए यदि आप लंबे समय तक एक बंद कमरे में एर कंडिशनर में काम करते हैं तो अपने बैठने की जगा के पास एक ग्लस पानी रखें या आपको कमरे में प्रियाप नमी बनाए रखने में मदद करेगा और ड्राइ आई से बचाएगा आज के लिए बस इतना ही मिलते हैं अगले वीडियो में फिर से एक नए टॉपिक के साथ तब तक के लिए स्टे हिल्दी और स्टे बलेस्ट थांक यू